हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी बहुत ही बढ़िया रेसिपी है जो सभी की फेवरेट होती है और इसको बनाने के लिए सब सोचते भी है कि हम biryani जल्दी से बनाएं क्या नहीं, क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। तो हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं चिकन की dum biryani बनाना और इसको हम बताएंगे आपको एकदम इजी तरीके से आप इसको कैसे बना सकते हैं जल्दी से। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं कहना चाहूँगी फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल्स पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है वन के जी चिकन और वन के जी ही मैंने राइस लिया है। यहाँ मैंने लिया है टू टीस्पून धनिया powder, one teaspoon red chilli powder, one teaspoon हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार लेंगे। पर दस से बारह हरी मिर्च है और सात से आठ टमाटर है। यहाँ पर कुछ हरा धनिया है और थोड़ा सा पुदीना है। इन दोनों को मैंने क्लीन करके साफ़ कर लिया है। और यहाँ पर फ्राई की हुई ऑनियन है। यहाँ पर मैंने छः से सात ऑनियन मीडियम साइज़ की फ्राई करके निकाल ली है। अब हमें करना है सबसे पहले चिकन को मैरिनेट। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है, कोई भी एक बर्तन ले लिया जिसमें आपको चिकन मैरिनेट करना है। तो यहाँ पर चिकन मैंने इसमें वॉश करके रख लिया है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने टमाटोज़ लिए थे उसको कट कर लिया था और जो हरी मिर्च ली थी उसको हमने इस तरह से बीच में से कट कर लिया है और सभी मसाले जो हमने लिए थे वो सब हम इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद आप इसमें थोड़ा सा चिकन मसाला पाउडर ज़रूर डालें। और यहाँ पर हमने ऐड कर लिया है फ्राई की हुई ऑनियन। ऑनियन को आपको आधा लेना है, सभी ऑनियन नहीं लेना है क्योंकि आधी ऑनियन हमें लास्ट में ते बनाते हुए लगेगी। अब हम यहाँ पे डालेंगे बारीक कट किया हुआ हरे धनिए के पत्ते और बारीक कट किया हुआ पुदीने के पत्ते। एक एक मुट्ठी हम यहाँ पर हरा धनिया और पुदीने के पत्ते कट किए हुए डाल देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे हमें टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है। साथ ही मैंने यहाँ पर ऐड करूँगी 200 ग्राम के करीब दही। दही अगर आपके पास थिक वाली है तो आप वही ऐड करें। यहाँ पे यानी कि एक कटोरी भर के मैंने इसमें दही ऐड की है। और साथ ही मैं इसमें डालूँगी एक से डेढ़ नींबू का जूस। आप इसके जो है ये बीज है वो ना डालें, निकाल लें इस तरह से। अब हम सभी इंग्रेडिएंट्स जो है हमने इसमें मिक्स कर दिए, डाल दिए हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ से। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं रेडीमेड जो biryani मसाला आता है वो भी आप इसमें टू टी स्पून डाल सकते हैं। अगर आप इसमें अक्खा गरम मसाला या biryani मसाला नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आप इसमें पिसा हुआ ऐड कर सकते हैं मैरिनेट करते हुए। अब यहाँ पर हमने ले लिया है कुछ मसाले। यहाँ पे मैंने लिए हैं तेज पत्ते पाँच से छः, चार मैंने लिए है ग्रीन कार्डिमम यानी कि हरी वाली इलायची, काली इलायची है, लौंग है और दो हमारे पास चकली फूल हैं।
यहाँ पर मैंने एक भगोना ले लिया है, उसमें टू टेबल स्पून ऑयल डाला। जब ऑयल गर्म हो गया है उसके बाद हम डालेंगे इसमें गरम मसाले। जब गरम मसाले तड़कने लगेंगे अच्छे से, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। चिकन को मैरिनेट किए हुए हमें आधा घंटे से भी ऊपर हो गया है। आप उसको 30 से 35 मिनट के लिए ज़रूर मैरिनेट करके रखें। तो अब हम इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। दोस्तों, आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जब आप मैरिनेट किया हुआ चिकन ऑयल में डालेंगे तो गैस की फ्लेम को स्लो कर दे। उसके बाद जब ये थोड़ा सा पानी ग्रेवी छोड़ देगा मसाला, तब हम गैस की फ्लेम को हाई करेंगे। हाई फ्लेम करके हम इसको पाँच मिनट के लिए चलाते हुए पका लेंगे। देखिए इसमें किस तरह से खदबद खद्दे आ रहे हैं, यानी कि इसका जो मसाला है अच्छे से भुन जाएगा। अब हम गैस की फ्लेम को स्लो करके और मसाले को पकने देते हैं। इधर हमने यहाँ पर ले लिया है बासमती राइस। इसको मैंने आधे से पौना घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। अब हम इसको बॉईल करने के लिए पानी रखेंगे, उसमें डालेंगे टू टीस्पून नमक। यहाँ पे कुछ हम इसमें मसाले डालेंगे, हरी इलायची है, दालचीनी के टुकड़े हैं, दो तेज पत्ते हैं, लौंग है और काली मिर्च है। ये सब मसाले मैंने पानी में डाल दिए हैं। वन टीस्पून आप इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं। अब हम इतने देखेंगे मसाला अच्छे से बन रहा है और इसमें ऑयल भी ऊपर आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे टू टीस्पून biryani मसाला। अगर आप चाहे तो रेडीमेड डाल दें, रेडीमेड आसानी से मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं कि घर पे आप बना के मसाला डालें तो आप घर पे भी बना करके पीस के आप इसमें biryani मसाला डाल सकते हैं। इसके बाद हमने इसमें biryani मसाला मिक्स कर दिया है और ये पक रहा है। अब हम इसकी गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे क्योंकि हमारा मसाला जो है अच्छे से रेडी हो चुका है। और अब आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा बटर लेंगे और एक छोटी सी बाउल लेंगे, उसको हम इसमें रख देंगे। हम इसमें स्मोकी फ्लेवर डाल रहे हैं तो यहाँ पर जलता हुआ कोयला जो है हम इसमें रख देंगे, देखा कर इसको ढक देंगे, इतने स्मोकी फ्लेवर रेडी हो जाएगा। अब जो है हमने यहाँ पर पानी में वन टीस्पून बटर ऐड कर दिया है। आप ऑयल घी कुछ भी डाल सकते हैं, इससे जो है चावल एकदम खिला खिला बनता है। पानी में बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। जो हमने भिगा कर रखे थे चावल वो हम पानी में डाल देंगे क्योंकि पानी में बॉयल आ गया है। बॉयल आने के बाद हम इसमें राइस डाल देंगे। साथ ही हम इसमें यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया पुदीना जो बचा हुआ था, और इसको थोड़ा सा एक बार चला करके छोड़ देंगे, इसको ज़्यादा नहीं चलाएंगे। फिर जब अच्छे से चावल पक जाएंगे तब हम इसको चेक कर लेंगे। तो चावल देखिए बन चुके हैं, पानी बहुत कम बाकी है। चावल मैंने चेक कर लिया है और ये 99% पक चुका है। अब हम इनको ड्रेन कर देंगे, यानी कि निचोड़ देंगे। देखिए चावल एकदम खिला खिला बना है क्योंकि बासमती राइस है, बहुत ही अच्छा बनता है। अब हमें लगानी है चावल की लेयर। तो यहाँ पर जो है हमने ले लिया है वही भगोना जिसमें हमने चावल बॉईल किए थे। इसमें हम पका हुआ ऑयल डालेंगे पहले, उसके बाद हम लगाएंगे चावल की लेयर। सबसे पहले हम इसमें आधे चावल जो है नीचे लगा देंगे। उसके बाद जो है हमें इसमें लगाना है चिकन मसाला। देखिए चिकन मसाला भी हमारा रेडी हो चुका है। पहले हम इसमें आहिस्ता से जो हमने स्मोकी फ्लेवर दिया था वो निकाल देते हैं कोयला, और अब हम डालेंगे इसमें ऊपर से चिकन।
बहुत ही अच्छे से हमें चारों तरफ जो है चिकन इसके लगा देना है। मसाला हमारा बहुत ही अच्छा तैयार हुआ है, देखिए हमने लगा दिया है। अब हम इसके ऊपर से डालेंगे हरा धनिया और पुदीने के पत्ते जो हमने बचा के रखे थे, और जो हमने ऑनियन फ्राई किया हुआ बचाया था वो भी हमने ऊपर से इसके डाल दिया है। अब जो बाकी के बचे हुए चावल है वो भी हम इसके ऊपर से लगा देंगे। देखिए कितने अच्छे चावल हमारे बढ़िया एकदम रेडी हुए हैं। चावल लगाने के बाद अब हम इस पर फिर से दोबारा से हम इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ ऑनियन और हरा धनिया पुदीने के बारीक कट किए हुए पत्ते। इसको हमें दम रखने के लिए हमने गैस पे तवा चढ़ा दिया है। इतने तवा हमारा प्री हीट हो जाएगा, देखिए हाथ लगा के पता लग जाएगा। उसके बाद हम रखेंगे biryani का भगोना, लेकिन इससे पहले हमारा जो लास्ट प्रोसेस है कलर, वो मैंने इसमें डाल दिया है केसरी biryani कलर। अगर आप चाहें तो ग्रीन कलर भी डाल सकते हैं। अब हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए दम करने के लिए रख देंगे। देखिए भाप अच्छे से आ गई है, biryani रेडी हो चुकी है, दम आ गई है biryani. देखिए कितना अच्छी biryani रेडी हुई है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। परफेक्ट chicken dum biryani ready हो चुकी है। तो आइए हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसको हम वाइट कुचुम्बर या दही के साथ सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी, एकदम होटल के जैसी, जैसे आपने कभी होटल में खाई होगी वैसी ही हमारी रेडी हुई है। और टेस्ट भी इसका लेकिन मानो फ्रेंड बहुत अच्छा आया है।